आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है, यहाँ एक स्टार्टिंग मटेरियल गिवन है, जिंक एमलगम और एचसीएल की प्रेजेंस में reaction कराना है। एंड then हमें यहाँ C R two O three given है सेवन सेवेंटी थ्री कैल्विन पे। तो देखो हम यहाँ पे ये ड्रॉ कर लेते हैं, डबल बॉन्ड ओ और आपका इस तरीके से है। जब हम इसकी reaction कराते हैं किसके साथ, जिंक एमलगम के साथ, तो बेसिकली और एचसीएल की प्रेजेंस में ये आपका क्या होता है, क्लीमेंसन रिडक्शन होता है। क्लीमेंसन रिडक्शन में क्या होता है कि जो ये सीओ ग्रुप है किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी एच टू में कन्वर्ट हो जाता है। ये हमारा किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सी एच टू में। तो ये इस तरीके से हुआ। अब ये आपको क्या मिल गया, एक हाइड्रोकार्बन मिल गया। यहाँ पे हमें क्या मिला, हाइड्रोकार्बन मिला। और इसमें कितने कार्बन है, one two three four five six seven eight से लिख सकते हैं। यहाँ इसको हम अरेंज कर सकते हैं इस तरीके से। ये हमारा सी एच थ्री हो गया, यहाँ पे आपका एक सी एच टू, यहाँ पे हमारा सी एच टू एंड ये आपका इस तरीके से सी एच हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास एक इथाइल ग्रुप लगा है तो हम इसको C H two C H three लिख सकते हैं। यहाँ पे हमारा सी एच टू और सी एच थ्री है। अब हमें इसकी reaction किसके साथ करानी है, इसकी reaction करानी है सी आर टू ओ थ्री के साथ और सेवन सेवेंटी थ्री कैल्विन पे। तो देखो ये हमारा क्या होता है, जब भी आपका कोई एन एल्केन है, ये आपका हाइड्रोकार्बन है, उसमें छः या छः से ज़्यादा कार्बन होते हैं, तो वो आपका क्या होता है, जब आप उसको हीट करो सेवन सेवेंटी थ्री कैल्विन पे टेन टू ट्वेंटी एटीएम पे, तो आपकी साइक्लाइज हो जाती है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्साइड। यहाँ आपका क्रोमियम का गिवन है, मोलिब्डेनम भी हो सकता है, वेनेडियम भी, ओवर एल्यूमिना और डीहाइड्रोजनेट हो जाता है। डीहाइड्रोजनेट होके हमें क्या मिलता है, यहाँ पे एक बेंजीन रिंग मिलती है। तो ये आपका इस तरीके से आएगा और इस पोजीशन पे आपका इथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं यहाँ पे, और ये आपका इथाइल ग्रुप यानी कि C H two C H three, ठीक है। तो देखो अगर हम अपने ऑप्शन मैच करें तो ऑप्शन वन में इथाइल है तो करेक्ट है, यहाँ दो दो मिथाइल है, पर सब्सिट्यूएंट कौन सा है, इथाइल है, तो रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड में नो साइक्लाइजेशन, फोर्थ में भी कोई साइक्लाइजेशन नहीं है, तो ऑप्शन वन राइट होगा। Thank you.
Class six से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।